के लिए शौर्य चक्र। श्री कुलदीप सिंह चाहर, उप कमांडेंट, एक सौ बयासी बटालियन, केंद्र रिजर्व पुलिस बल। 26 अगस्त 2017 को लगभग प्रातः चार बजे तीन आतंकवादी जिला पुलिस लाइन पुलवामा, जम्मू एवं कश्मीर में चुपके से प्रवेश कर गए। केंद्रीय रिजर्व पुलिस बल की बहादुर और सतर्क टुकड़ी ने उनका सामना किया और पराक्रमी रूप से जवाबी कार्रवाई करके उन्हें लक्ष्य करने में विफल कर दिया। उसके बाद आतंकवादी बैरक के सामने स्थित आवासीय क्वार्टरों की दिशा में भाग गए। स्थिति का जायजा लेते हुए श्री कुलदीप सिंह चाहर और त्वरित कार्रवाई दल ने चुनौतीपूर्ण कार्य संभालने का निर्णय लिया और अधिकांश निवासियों को सुरक्षित बचा लिया। तथापि ऐसे ब्लॉक जहां पर आतंकवादियों ने अपना मोर्चा ले रखा था, वहां के निवासियों को अब भी सुरक्षित बचाया जाना था। इस कार्य को अंजाम देने के लिए श्री कुलदीप सिंह चाहर और हेड कांस्टेबल धनावड़े रविंद्र बब्बन अपने दल के साथ भवन के अंदर आतंकवादियों की तलाशी के लिए घूमते रहे। जब दोनों आगे बढ़ रहे थे, उसी दौरान आतंकवादियों ने उनकी ओर गोलियों की बौछार कर दी। दोनों उस आतंकवादी को मार गिराने के लिए आगे बढ़ते रहे जो बार-बार अपनी स्थिति को बदल रहा था। घातक गोलियां हेड कांस्टेबल धनावड़े रविंद्र बब्बन को लगी। आतंकवादी के स्थान बदलने से पहले ही दोनों ने उसे गोली मारकर गंभीर रूप से घायल कर दिया। गंभीर रूप से जख्मी होने पर आतंकवादी ने हताशा में उनके आगे बढ़ने में बाधा डालने के लिए उन पर ग्रेनेड दाग दी और स्वयं सीढ़ियों के नीचे छिप गया। इसी दौरान हेड कांस्टेबल धनावड़े रविंद्र बब्बन की स्थिति बिगड़ रही थी। अपने आप को गंभीर जोखिम में डालते हुए श्री कुलदीप सिंह चाहर ने उनको वहां से सुरक्षित निकाल लिया। लगभग 20 घंटों के अथक प्रयास के पश्चात जवानों ने भीषण गोलीबारी में सभी आतंकवादियों को मार गिराने में सफलता हासिल की। श्री कुलदीप सिंह चाहर ने सन्निकट मृत्यु के सामने शौर्य और अदम्य साहस का परिचय दिया। श्री कुलदीप सिंह चाहर, उप कमांडेंट।